हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल nikkisrasoi में। आज मैं बताने जा रही हूँ एक डीआईवाई फेस पैक। ये फेस पैक गर्मी और बरसात के मौसम के लिए है। अगर आपकी स्किन बहुत रूखी रूखी और अनइवन है, पफी आइज़ हैं, तो भी ये फेस पैक आपके लिए किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। चलिए तो बनाते हैं हमारा मिरेकुलस फेस पैक। इसे बनाएंगे हम चिया सीड से। चिया सीड या sabjaseeds जो भी अवेलेबल हो उससे आप इसे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिए हैं sabjaseeds, जो कि आप देख सकते हैं बिल्कुल काले रंग के होते हैं, और इस तरह के होते हैं chia seed. चिया सीड से भी ये फेस पैक बना सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं sabjaseeds ही ले रही हूँ। तो मैं ले रही हूँ एक से दो चम्मच sabjaseeds. एक चम्मच sabjaseeds भी काफ़ी हो जाते हैं फेस पैक के लिए, लेकिन मिक्सी में जब हम इसे चलाएंगे ना तो छोटी क्वांटिटी होती है, उसको ग्राइंड करने में बहुत मुश्किल आती है। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच ले लिए हैं। बहुत सारे गुण होते हैं sabjaseeds में। एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, एंटी बैक्टीरियल होता है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी होता है। सारी चीज़ें हमारी स्किन के लिए एकदम ज़बरदस्त हैं। तो मैं यहाँ पे इसे सोक कर रही हूँ मिल्क में। मैंने यहाँ पर आधा कप दूध लिया है, लेकिन सब एक साथ नहीं डालेंगे। पहले मैंने तीन चार चम्मच दूध डाल दिया है और पाँच मिनट के लिए इसे कवर करके छोड़ देंगे। sabjaseeds फूल जाएंगे, सारा मिल्क एब्जॉर्ब कर लेंगे, उसके बाद हम बचा हुआ दूध डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे पाँच मिनट के लिए कवर कर दिया है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ड्राई हो गया है, सारा मिल्क जो था हमने डाला वो sabjaseeds ने एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम बाकी का बचा हुआ दूध भी डाल देते हैं। अब हमें इसे एक घंटे के लिए कवर करके छोड़ देना है। चाहे तो ओवरनाइट भी कवर करके सोक करने के लिए छोड़ सकते हैं। तो एक घंटा हो चुका है, देखिए काफ़ी क्वांटिटी बढ़ गई है इसकी sabjaseeds की। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। बिल्कुल इसी तरह से भी फेस पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये छुटा छुटता रहेगा, मतलब स्टिक नहीं हो पाएगा फेस से। तो हमें इसका एक पेस्ट बनाना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने इसे डाल लिया है मिक्सर ग्राइंडर में और इसे चलाते हुए अच्छा स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो थोड़ा पानी भी इसमें ऐड कर सकते हैं ग्राइंड करते समय। तो यहाँ पर मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और आप देख सकते हैं काफ़ी थिक इसका पेस्ट बनके तैयार है। एक दो चम्मच हम निकालेंगे फेस पैक के लिए, बाकी अब मैं इसको घोलकर पानी में पी जाऊंगी। बहुत अच्छा होता है हमारी बॉडी के लिए, इतने न्यूट्रिएंट्स होते हैं इसमें जो हमें कहीं भी और से नहीं मिलते। तो एक तरह से पावर हाउस ऑफ न्यूट्रिएंट्स होता है sabjaseeds. तो मैं इसको पानी में चलाकर पी जाऊंगी, बाकी का फेस पैक में लगाती हूँ। तो यहाँ पर मेरी सब्जा स्मूदी बनके तैयार है और बाकी का फेस पैक चलिए अप्लाई करते हैं।
पहले तो देखिए मैं पीने वाली हूँ इसको और आप इसके बेनिफिट्स स्क्रीन पे देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा हैं। अब चलिए फेस पैक लगाते हैं। फेस को जैसे नॉर्मल पानी से वॉश करते हैं वैसे ही हमें वॉश कर लेना है और ब्रश से या हाथ से जैसे भी आप फेस पैक लगाना चाहें अपने फेस पे अच्छी तरह अप्लाई करना है। आइज़ के पास भी अप्लाई करना है। अगर आपकी थोड़ी भी आई बैग्स हैं, आई पफ की, तो वो बिल्कुल ये ख़त्म कर देगा। अगर आपको धूप में ज़्यादा देर रहना पड़ता है या हम हाउसवाइफ्स को किचन में गैस की फ्लेम पे बहुत ज़्यादा खड़ा होना पड़ता है, तो इसको लगाते ही आपको इतना कूलिंग इफ़ेक्ट महसूस होगा। सारी स्किन की जो हीट होती है वो ये एब्जॉर्ब कर लेगा। सारा वाटर रिटेंशन मतलब पानी के जमने की जो स्किन में प्रॉब्लम होती है वो भी इसे लगाने से ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने अप्लाई कर लिया है पूरे फेस पे, नेक एरिया भी मैंने कवर कर लिया है। अब इसे हम 10 से 15 मिनट रखेंगे और सूख जाने देंगे। इसको हमें 90% तक ड्राई करना है, पूरा नहीं सुखाना है, नहीं तो जब हम पानी से धोएंगे तो बड़ी मुश्किल से ही छूटेगा। तो मैंने इसे 90% तक ड्राई कर लिया है और फिर किसी स्पैचुला या स्पून के जो पीछे वाला हिस्सा होता है उससे इसको छुटा लेंगे। सीड्स सारे निकल जाएंगे। फिर आप इसे पानी से वॉश कर सकते हैं। तो नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है इसे। तो यहाँ पर देखिए मैंने वॉश कर लिया है और पहली बार के इस्तेमाल से ही काफ़ी फ़र्क आपको स्किन में अपनी देखने को मिलेगा। ज़रूर ट्राई करें।